Hello students, welcome back. अब हम आ गए अपना नया चैप्टर laladd ke vaakh लेकर। ललद हमारी कवयित्री का नाम है। ये इन्होंने बहुत ज़्यादा रचनाएं नहीं करी, ये कश्मीर से बिलोंग करती हैं और इन्होंने अपनी जितनी भी रचनाएं करी वो सभी कश्मीरी भाषा में ही करी। हमारे सामने जो यहाँ प्रस्तुत हो रहा है वो अनुवादित रूप है, यानी कश्मीरी भाषा से हिंदी में अनुवाद किया गया है वो। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बता रहे हैं कि ललद जो है वो 1300 के समथिंग आसपास उनका जन्म हुआ और उन्होंने कश्मीरी भाषा में कविताएं लिखी और उनकी ही वाक, उनकी ही शैली को, उनकी ही काव्य शैली को सिर्फ वाक कहा जाता है। तो यहाँ पर जिस तरीके से हम कबीर की साखियाँ पढ़ते हैं, रसखान के सवैये पढ़ते हैं, मीरा और सूरदास के पद पढ़ते हैं, उसी तरह हम पढ़ेंगे laladd ke vaakh. चलिए शुरू करते हैं हम, क्या बोला जा रहा है यहाँ पर। रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भव सागर पार। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर जो रस्सी, कच्ची रस्सी से तात्पर्य है हमारी सांसों सी, यानी कि अब सांस टूट रही है। कच्चे यानी कि जब बुढ़ापा आ जाता है तो क्या सांसें टूटने लगती हैं, तो क्या है अब सांसें टूट रही हैं। खींच रही मैं नाव, यहाँ नाव से तात्पर्य है जिंदगी, यानी कि हमारा शरीर। यानी कि अब मैं क्या कर रही हूँ, अपनी कच्ची रस्सी यानी अपनी टूटती सांसों से इस जीवन की, मतलब इस जिंदगी को जी रही हूँ, जितनी भी अब मेरी जिंदगी बची हुई है। जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भव सागर पार। अर्थात पता नहीं ईश्वर कब मेरी पुकार सुनेंगे और इस भव सागर रूपी संसार से, भव सागर क्या होता है, संसार का सागर का मध्य एरिया, जहां पर कोई फंस जाए तो मुश्किल होता है, ठीक उसी तरीके से कि इस भव सागर रूपी संसार से ना जाने कब ईश्वर हमारे, मुझे अपने पास बुलाएंगे। पानी टपके कच्चे सकोरे, वर्त प्रयास हो रहे मेरे। अब दूसरे उसमें उन्होंने क्या बताया कि उन्होंने अपने अपने आप को क्या बताया है, मिट्टी के कच्चे सकोरे। कुम्हार जब मिट्टी से बर्तन बना के रखता है ना, एक ऐसे छोटा सा बर्तन बना के रखा है उसको सकोरा बोलते हैं। तो बना के जब कच्चा उसमें पानी भरेंगे तो क्या होगा, पानी टपकने लगेगा, क्योंकि वो तो कच्चा है, अभी तुरंत बना के रखा, मिट्टी गीली है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बोला, पानी टपके कच्चे सकोरे, यानी कि अपने जीवन, अपने आप को क्या बताया है, कच्चा सकोरा, यानी कि अब मेरी उम्र बढ़ रही है और इसमें सांस रूपी पानी टपकता जा रहा है। जो सांस है वो सांस रूपी पानी टपकता जा रहा है, मेरी उम्र बढ़ रही है और अब मेरी सांसें, मेरी उम्र कम हो रही है और मेरी सांसें जो हैं अब शिथिल पड़ रही हैं।
व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे, और ईश्वर से मिलने के मेरे जितने भी प्रयास हैं वो सभी व्यर्थ हो रहे हैं। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ मगर मैं ईश्वर से नहीं मिल पा रही हूँ। जी में उठती रह रहे हुक, घर जाने की चाह है गहरे। और घर जो जो मेरा दिल है, जी है, वो मेरा मन बार बार जो है उसमें हुक उठ रहा है, मेरा मेरा मन बार बार मचल रहा है और मेरा मन सिर्फ घर जाने को कर रहा है, अर्थात आपके पास। भाई जीव जब हम मर जाते हैं तो जीवात्मा कहाँ जाती है? प्रभु के पास जाती है। तो वही कहते हैं कि अब मेरी जो मेरा मन है वो बहुत विचलित हो गया है और मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ और मेरा मन सिर्फ कहाँ, ईश्वर के पास। घर जाने का अर्थात मतलब ईश्वर के पास जाने का कर रहा है। नेक्स्ट, खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी। यानी कि हमें जो कुछ मिलता है, इन पंक्तियों में क्या कहते हैं कि हमें जो कुछ भी मिल रहा है भोग विलास की चीजें, हम उसी में लिप्त हैं। ठीक है, हमें जो कुछ मिल रहा है हम वो सब चीजों का भोग करने में लिप्त हैं और अहंकारी बन रहे हैं। और अगर हम कुछ लेते भी नहीं हैं, मान लो अगर हम ईश्वर से कुछ जो हमें मिल रही हैं चीजें, अगर हम वो भी नहीं लेते हैं, हम तब भी अहंकारी बन जाते हैं। मतलब भोग विलास की जितनी भी वस्तुएं हैं, हम अगर उनको लेते हैं हम तब भी अहंकारी बनते हैं, और अगर हम इन सब चीजों का भोग नहीं करते तब भी हम अहंकारी करते हैं, बनते हैं। अर्थात अगर हम, जैसे अब हम आपको आपकी लैंग्वेज में, इजी लैंग्वेज में समझाते हैं, भोग विलास की चीजें क्या है, अच्छा खाना, अच्छा वस्त्र, ये सब चीजें अगर हमको मिलती हैं तो हम पहनते हैं और कहते हैं अरे वाह मेरा कपड़ा उससे बहुत अच्छा है, मेरे पास इतने पैसे हैं, ये है, तो ये क्या, ये हमारा अहंकार होता है। और सपोज हमारे पास पैसे होते हुए भी अगर हम ये सब चीजें ना लें और सादा जीवन बिताएं तब भी हम अहंकारी बन जाते हैं। तब हमारे अंदर अहंकार कैसा होता है कि मेरे पास है लेकिन तब भी मैं सादा जीवन जी रहा हूं, मैं इन जैसे लोगों जैसा नहीं हूं, तब ये भी अहंकार है। तो यहाँ उन्होंने क्या बोला, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, मतलब हम अगर भोग विलास करते रहेंगे तो हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होगा, और अगर हम नहीं खाएंगे तब हम अहंकारी बन जाएंगे। सम खा तभी होगा समभावी, कहने का मतलब तुम भोग विलास भी करो और दूसरों को भी दो, तब तुम समभावी बनोगे, तब तुम्हारे अंदर अहंकारी अहंकार नहीं आएगा। मतलब हमारे पास जितना उपलब्ध है भोग के लिए हमें इस्तेमाल करना चाहिए, और अगर हमारे पास है तो दूसरों की भलाई के लिए हमें उसको खर्च करना चाहिए।
जैसे हमारे पास अगर पांच जोड़ी वस्त्र हैं तो अगर उसमें से हम चार पहन रहे हैं तो एक हमें किसी को दे देना चाहिए। तो कहने का मतलब क्या है, हम अगर उपभोग करते रहेंगे तो हमें कुछ मिलेगा नहीं, और अगर हम दान करते रहेंगे तो हम अहंकारी बन जाएंगे। तो इसलिए जितना मिल रहा है उसमें आधा खाओ और आधा दान करो, तब तुम क्या बनोगे, समभावी। खुलेगी सांकल बंद द्वार की, और तब दिल में जितना भी मैल विराजमान है, जितनी भी व्याधियां हैं जो हमने अपने दिल के अंदर बंद करके रखी हैं, वो सांकल यानी कि कुंडी जो है वो खुल जाएंगी और हमारा मन स्वच्छ और साफ हो जाएगा। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आहा। यानी कि जहां पर हम बोलते हैं ना, आए जब हम अपनी, उन्होंने अपने जीवन को खंगाला, ललद ने क्या अपने जीवन को खंगाला कि पूरा जीवन बीत गया और हमने कोई भी अच्छा काम नहीं किया। आई सीधी राह से ना गई सीधी राह, अर्थात हमने, मेरा पूरा जीवन बीत गया है और जो है मैंने कोई भी अच्छा कार्य नहीं किया है। सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आहा, मतलब अब मेरे जीवन की संध्या काल आ गई है, अर्थात अब मेरी आत्मा जीवात्मा से मिलने वाली है, यानी कि मेरी मृत्यु होके अब मैं प्रभु से मिलने वाली हूँ। बीत गया दिन और सारा जीवन बीत गया है, ठीक है। तो कहने का क्या तात्पर्य है कि अब मेरा सारा जीवन बीत गया है और मेरी आत्मा जीव आत्मा से मिलने वाली है, यानी कि वो आखिरी पुल जो जीवों को आत्मा प्रभु से मिलाता है, तो वो आखिर आखिरी जो रास्ता होता है उसको सुषुम सेतु का नाम दिया है इन्होंने। तो हम वहां पर खड़े हैं कि मतलब अब मेरी मृत्यु कभी भी हो सकती है, और मैंने जब अपने जीवन को खंगाला तो मैंने तो अपने जीवन में कोई भी अच्छा कार्य नहीं किया है। आई सीधी राह ना गई सीधी राह। जेब टटोली कौड़ी न पाई, मांझी को दूं क्या उतराई। तो सबसे पहले जो लिखा है हम आपको ये बताते हैं, मतलब क्या कि जब हम किसी नदी को पार करते हैं, यानी नदी के एक किनारे से हम दूसरे किनारे पर जाते हैं और किसी बोट का सहारा लेते हैं, तो वहां जो व्यक्ति चला रहा होता है उसको मांझी बोलते हैं। तो हम हम उसको क्या बोलते हैं, हम बोट पे बैठते हैं और दूसरे किनारे उतरते हैं और मांझी को कुछ पैसे दे देते हैं, हम्म ये हम करते हैं। तो क्या ये बोल रही हैं कि जेब टटोली कौड़ी न पाई, अर्थात मैंने अपनी जेब में हाथ डाला तो मुझे कुछ भी पैसे नहीं मिले कि मैं मांझी को उतराई दे दूं, कि उन्होंने मुझे उस कोने पर छोड़ दिया है तो मैं उनको उनको उतराई दे दूं, यानी कुछ पैसे दे दूं। अब इसका दूसरा तात्पर्य वो क्या कह रही है कहने का मतलब है अब ईश्वर मुझे अपने, मांझी किसको बोला जा रहा है? ईश्वर को। ईश्वर ने मुझे इस जीवन में जन्म दिया, पूरे जीवन को जिया अर्थात नदी को पार किया, अब आखिरी कोने पर उतरना है अर्थात मुझे ईश्वर के पास पहुंचना है। अब मैं सोच रही हूं कि मेरे कुछ अच्छे कर्म मैं ईश्वर के सामने प्रस्तुत कर दूं तो वो मुझे अपने पास बुला लें, लेकिन जब मैंने अपने जीवन को खंगालना शुरू किया तो मैंने तो देखा मेरे पास कुछ अच्छे कर्म है ही नहीं, क्योंकि ईश्वर पैसे तो नहीं लेते, ईश्वर क्या लेते हैं? अच्छे कर्म। और जब मैं अपनी जेब टटोल रही हूँ अर्थात अपने जीवन को खंगाल रही हूँ तो मेरे पास कुछ भी अच्छे कर्म नहीं है कि मैं उनको दे सकूं ताकि ईश्वर मुझे उस पार उतार दे। बस इसका इतना ही तात्पर्य है। थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी है तो स्वयं को जान, यही है साहिब की पहचान। तो यहाँ क्या है, थल थल में बसता है शिव ही, यानी कि इस पृथ्वी के कण कण हर जगह पर ईश्वर बसता है। शिव मतलब अर्थात ईश्वर बसता है। इस पृथ्वी के हर कण कण में ईश्वर का वास है। भेद ना कर क्या हिंदू मुसलमान, इसलिए हमें बिल्कुल भी भेदभाव, हिंदू मुसलमान का भेदभाव बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ज्ञानी है तो स्वयं को जान। अगर तुम अपने आप को बहुत ज्यादा ज्ञानी समझते हो, जैसे साधु महात्मा अपने आप को बहुत ज्ञानी समझते हैं, तो क्या कहते हैं, अगर तुम ज्ञानी हो तो सबसे पहले अपने आप को जानो, क्योंकि अगर हम सबसे पहले अपने आप को जानेंगे क्या होंगे, तो अपने अंदर की व्याधियों को हटाने में लग जाएंगे, हमारे अंदर जो बुराइयां होंगी हम उनको हटाने में लग जाएंगे। तो ये दिया है, अगर तुम ज्ञानी हो या ज्ञानी बनना चाहते हो तो सबसे पहले अपने आप के अंदर झांको, अपने आप के अंदर को देखो, यही है साहिब से पहचान। अर्थात जब हम अपने अंदर को देखेंगे तो हम सारी व्याधियां, सारी बुरी आदतें, सब कुछ हम अपने अंदर से निकाल देंगे और जो हमारे पास बचेगा वो एकदम शुद्ध आत्मा होगी, और वो शुद्ध आत्मा ही साहिब अर्थात ईश्वर होगी। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बोला, फिर से बता रही हूँ, थल थल में बसता है शिव, यानी कि इस पृथ्वी के कण कण में ईश्वर बसता है। इसलिए हमें कभी भी हिंदू मुसलमान का भेद नहीं करना चाहिए। ज्ञानी है तो स्वयं को जान, और अगर तुम ज्ञानी बनना चाहते हो अर्थात ईश्वर को प्राप्त करना चाहते हो तो सबसे पहले अपने आप को जानो। जब तुम अपने आप को जान लोगे, अपने अंदर की व्याधियों को दूर कर दोगे, अपने अंदर के विकारों को दूर कर दोगे, तो जो शुद्ध आत्मा बचेगी वही होंगे साहिब अर्थात ईश्वर।
के लिए प्रयुक्त हुआ है और वह कैसी है। कहने का मतलब हमने आपको पहले ही बताया ना, रस्सी रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव था ना, पहला एकदम पहले वाक्य की पहली लाइन थी। तो रस्सी हमने आपको पहले बताया था कि वो सांस, कच्ची रस्सी का अर्थात है मतलब टूटती सांसें। तो यहाँ पर कैसे लिखेंगे, रस्सी यहाँ मानव के शरीर के लिए प्रयुक्त की है और रस्सी कच्ची तथा नश्वर है, यानी कि अब जो है वो शरीर टूट रहा है, यानी कि अब कच्ची, यानी कि हमने बताया ना कच्ची रस्सी यानी कि सांसें जो हैं टूट रही हैं, अर्थात जो शरीर है वो नष्ट हो रहा है। अर्थात यह कब टूट जाएगा यह कहा नहीं जा सकता। कहते हैं ना जब बुढ़ापा आ जाता है तो किस वक्त जो है मृत्यु को हम प्राप्त हो जाएंगे नहीं पता होता। मतलब अगर बीमार हैं कुछ है तो किसी भी वक्त मृत्यु हो सकती है। तो वही है कि अब रस्सी कच्चे धागे अर्थात अब ये जो मेरी सांस है यानी कि मेरा शरीर है वो टूट चुका है, कमज़ोर हो गया है और मैं अपनी ज़िंदगी को खींच रही हूँ। उससे क्या है, मैं अपनी ज़िंदगी रूपी नाव को खींच रही हूँ। कब ये शरीर रस्सी टूट जाएगी मुझे नहीं पता है। भक्ति रूपी रस्सी के सहारे कवित्री ईश्वर तक पहुंचना चाहती है, लेकिन वह माध्यम अभी कमजोर होने से उसे असफलता मिल रही है। अर्थात यहाँ पर वो बता रही हैं कवित्री कि मैं ईश्वर की भक्ति बहुत ज्यादा कर रही हूँ, बहुत भक्ति कर रही हूँ, मगर मैं ईश्वर तक नहीं पहुंच पा रही हूँ। क्यों? क्योंकि जो वो भक्ति कर रही है वो अभी कमजोर है, इसलिए वो ईश्वर तक नहीं पहुंच पा रही। तो यहाँ दो तात्पर्य लगाए गए हैं, आप एक तात्पर्य से भी इसको कर सकते हैं। कवित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास क्यों व्यर्थ हो रहे हैं, मतलब क्यों जितने भी वो प्रयास कर रही हैं वो व्यर्थ क्यों हो जा रहे हैं। कवित्री सांसारिकता तथा मोह के बंधनों से मुक्त नहीं हो पा रही, ऐसे में वह प्रभु भक्ति सच्चे मन से नहीं कर पा रही हैं। जैसे कच्चे मिट्टी के सकोरे में रखा जल ज्यादा देर नहीं ठहर पाता, उसी प्रकार कवित्री के प्रयास अभी कच्चे हैं, इसलिए उनके द्वारा मुक्ति के प्रयास भी विफल हो रहे हैं। तो यहाँ पर क्या बोलती हैं, कवित्री जो है सांसारिक मोह माया में फंसी है, यानी संसार, बेटा है, पति है, बहू है, पोते हैं, जो भी आसपास जितने भी लोग हैं, घर है और खाना पीना, ये होता है सांसारिक मोह माया। तो ये जो कवित्री अभी क्या है, सांसारिक मोह माया में फंसी हुई है। तो अब वो जितने भी प्रयास कर रही हैं ईश्वर के पास जाने के, वो सब विफल हो जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि एक तरफ से सांसारिक मोह माया खींच रही है उनको, और वो जितना उस तरफ जाने की कोशिश कर रही है वो बढ़ ही नहीं पाती, क्योंकि वो सब चीजें उनको वापस खींच रही हैं। जिस प्रकार कच्चे सकोरे में पानी भर दिया जाए तो वो टपकने लगता है, अर्थात वो जितने भी प्रयास कर रही हैं वो एक पानी की तरह टपकते चले जा रहे हैं, यानी कि उनका शरीर जो है अब वो कमज़ोर हो गया है और वो जितने प्रयास कर रही हैं वो व्यर्थ हो रहे हैं, इसलिए वो जितना भी प्रयास करें वो उनका विफल होता जा रहा है और वह ईश्वर से जो है मिल नहीं पा रही।
तो यहाँ पर हर एक चीज का उन्होंने दो दो अर्थ बताए हैं, तो उन दो अर्थों को अगर आप मेंशन करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। इससे ये होगा कि आपका आंसर ज़्यादा प्रभावशाली बनेगा, क्योंकि काव्य में हमारे पास लिखने के लिए ज़्यादा नहीं होता। हम भाव स्पष्ट कर देंगे, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कर देंगे, लेकिन अगर सिंपल भाषा में हम उत्तर लिखने की कोशिश करेंगे तो वो नहीं हो पाता। तो उस कंडीशन में हमें क्या करना पड़ेगा कि हम उसमें किसी भाव को और ज़्यादा ऐड कर दें, लेकिन वही भाव जो कवि आपके काव्य में पूछे गए हों, जैसे कविता का भाव स्पष्ट कर रहे हैं या जैसे अभी हम वाक्य का कर रहे हैं, तो इसमें जिन भावों को पूछा गया है हम सिर्फ उन्हीं को ऐड करेंगे। नेक्स्ट, कवित्री का घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? उन्होंने बोला ना घर जाने को, दिल में हुकती हुक घर जाने को करता है जी। तो यहाँ कवित्री का घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? प्रभु से मिलना। हम्म हमने बोला ना कि वो जितने भी प्रयास कर रही है सब विफल हो रहे हैं और दिल में बार बार हुक उठ रही है और वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ घर जाना चाहती है, अर्थात वो प्रभु से मिलना चाहती हैं। अब वो इस जीवन को छोड़ के कहाँ जाना चाहती हैं? प्रभु से मिलने। कवित्री इस भव सागर को पार करके अपने परमात्मा की शरण में जाना चाहती है। भव सागर मतलब इस संसार को छोड़ के कहाँ जाना चाहती हैं? परमात्मा यानी कि ईश्वर से मिलने के लिए जाना चाहती हैं, अर्थात आत्मा परमात्मा से मिलना चाहती है। आत्मा परमात्मा से मिलेगी तो तब कैसे होगा? वो जब मृत्यु हो जाएगी, मतलब अब वो इस संसार को यानी भवसागर रूपी संसार को छोड़ के परमात्मा से मिलने, यानी कि अब वो हम चाहते हैं कि ईश्वर हमको मृत्यु दे दे और मैं जाके ईश्वर से मिल जाऊं। वह सांसारिक मोह माया में भटकना नहीं चाहती। हमने बताया ना कि वो संसार की मोह माया में बंधी हुई है, कि एक तरफ सांसारिक मोह माया खींच रही है और दूसरी तरफ वो ईश्वर के पास जाना चाह रही है, लेकिन वो संभव क्यों नहीं हो पा रहा? क्योंकि एक तरफ उन्हें कोई वापस खींच रहा है, यानी कि अब ये सांसारिक मोह माया वो छोड़ देना चाहती हैं और मृत्यु प्राप्त करके अब वो सिर्फ और सिर्फ ईश्वर के पास में जाना चाहती हैं। तो सिंपल इसका अर्थ क्या था? प्रभु से मिलना। लेकिन आप इतना नहीं लिख के छोड़ेंगे, आपको इसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि आखिर कवित्री ने यहाँ पर इस शब्द का इस्तेमाल क्यों किया, जैसे हमने यहाँ बाद में इस चीज को एक्सप्लेन किया। चौथा, भाव स्पष्ट कीजिए। भाव स्पष्ट करना मतलब जो हमने लाइंस आपको अगर दी जाएगी तो उसका अर्थ आपको बताना है। कैसे बताना है? जेब टटोली कौड़ी न पाई, एक लाइन दी है तो अब इसका अर्थ आपको बताना होगा। कवित्री कहती है कि संसार में आकर वह सांसारिकता में उलझ कर रह गई। जब अंत समय आया तो जेब टटोली अर्थात आत्मनिरीक्षण किया, यानी कि अपने जीवन को टटोला, तो उन्हें कुछ भी हासिल नहीं हुआ। अब उन्हें चिंता सता रही है कि भव सागर पार करने वाले मांझी अर्थात ईश्वर को उतराई के रूप में क्या देंगी। तो मैंने बोला ना, उन्होंने बोला था आई सीधी रहा ना गई सीधी रहा, यानी कि उन्होंने सारा जीवन जो है वो कोई भी ऐसे कार्य नहीं किए कि वो ईश्वर को प्रदान कर सके।
और अब क्या है, जब वो ईश्वर रूपी मांझी से बोल रही हैं कि मुझे इस भवसागर रूपी संसार से अपने पास बुला लीजिए, तो अब वो मांझी को मैं क्या दूं? मांझी पैसा थोड़ी ना लेंगे, ईश्वर पैसा थोड़ी ना लेंगे, तो ईश्वर क्या लेंगे? अच्छे कर्म लेंगे। और जब वो अपने आत्मनिरीक्षण कर रही हैं, अपने जीवन को टटोल रही हैं, तो उन्हें कुछ भी अच्छे कर्म नहीं मिल रहे हैं कि वो ईश्वर को प्रदत्त कर सके, ईश्वर को दे सके। अब उसी का आश्रय हमें स्पष्ट करना है। दूसरा दिया हुआ है, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी। इसमें क्या दिया है, प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री मनुष्य को ईश्वर प्राप्ति के माध्यम मार्ग अपनाने को कह रही। कवित्री कहती है मनुष्य को भोग विलास में पड़कर कुछ भी प्राप्त नहीं होता, अर्थात हम अगर भोग विलास में पड़े रहेंगे तो हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। मनुष्य जब सांसारिक भोगों से पूरी तरह त्याग देता है तब उसके मन में अहंकार की भावना आ जाती है। और जब हम सब कुछ त्याग देंगे और हम कुछ किसी भी चीज का भोग नहीं करेंगे तो हम क्या बन जाएंगे? अहंकारी बन जाएंगे। अतः अहंकार रहित होकर माया मोह से विरक्त रहते हुए ईश्वर प्राप्ति का प्रयास करना चाहिए। मतलब कि हम संसार को तो छोड़ें, ठीक है, संसार को छोड़ दें, मगर अहंकारी भी ना बने। तो उस कंडीशन में यानी कि हम जब समभावी हो जाएंगे तब हम ईश्वर को इजीली प्राप्त कर सकते हैं। तो इसको हम इजी लैंग्वेज में आपको समझाते हैं कि जब हम भोग विलास करते रहते हैं तो हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होता, अर्थात ईश्वर हमें प्राप्त नहीं हो सकते उस समय जब हम भोग विलास करते रहेंगे। और जब हम सब कुछ त्याग देते हैं, जब हम कुछ भी नहीं लेंगे, सब कुछ हमने त्याग दिया, तब हम अहंकारी बन जाते हैं कि अरे हमने तो सब कुछ छोड़ दिया। तब हम क्या कंडीशन हो जाती है कि हम अहंकारी हो जाते हैं। लेकिन हम सब कुछ छोड़ भी दें और ईश जो है तब हम अहंकारी भी ना बने, मतलब अर्थात हम सांसारिक चीजों को छोड़ भी दें और अहंकारी भी ना बने, तब कंडीशन क्या होगी, तब हम ईश्वर को पा पाएंगे, तब हम समभावी बन पाएंगे। तो इस तरह के दो पंक्तियां दी गई थी आपको, एग्जाम में कहीं से भी कोई भी पंक्ति दी जा सकती है, तो इसलिए पूरे गद्यांश को आपको अच्छे से पढ़ना है। जितना भी वाक्य आपके तीनों वाक्य दिए हैं उनको मैं आपको पहले समझा चुकी हूँ पहले वीडियो में, तो आप उनको देखकर अच्छे से समझ लीजिए। क्यों? क्योंकि पंक्तियां कहीं से भी आपसे पूछी जा सकती हैं, आपको जब पूरा पता रहेगा तो आपके लिए इजी रहेगा, आप कहीं से भी उसका भाव स्पष्ट कर सकते हैं। पांचवा, बंद द्वार की सांकल खोलने के लिए ललद ने क्या उपाय बताया? बंद बंद द्वार की सांकल का मतलब है कि हमने अपने हृदय को बंद कर रखा है, कुंडी लगा के बंद कर रखा है, तो उसको खोलने का उन्होंने क्या उपाय बताया है?
उन्होंने उपाय सुझाया कि भोग विलास और त्याग के बीच संतुलन बनाएं। ठीक है, हमने बताया ना उन्होंने कि जो है भोग विलास आप खा खा के बनेगा, खा खा के ना कुछ पाएगा ना खाएगा बनेगा अहंकारी। अर्थात हम भोग विलास जो है ना करते रहें कि हम भोग विलास करें मगर साथ में त्याग भी करें। जब इन दोनों का हम संतुलन बनाए रखेंगे रखते हैं, मनुष्य को सांसारिक विषयों में ना तो अधिक लिप्त और ना ही उनसे विरक्त होना चाहिए। अज्ञान ही बंद द्वार की सांकल है, अतः अंततः बाह्य इंद्रियों पर नियंत्रण रखने से मुक्ति मिल सकती है। अब इसको हम इजी लैंग्वेज में आपको समझाते हैं। वो बोलती हैं कि हम भोग विलास जब करते हैं, जब पूरी तरह भोग विलास में हो जाते हैं तो हमें कुछ नहीं मिलता, हम सब जोड़ देते हैं तो अहंकारी बन जाते हैं। लेकिन इन दोनों ही कंडीशन में हमने अपने हृदय में बहुत कुछ बंद करके रखा होता है, यानी कि अज्ञान, अज्ञान को हमने अपने हृदय के ऊपर अज्ञान रूपी सांकल यानी अज्ञान रूपी कुंडी लगा के रखी है। अब उसको हम कैसे खोलेंगे? हम क्या करेंगे, हम सांसारिक चीजों का भी भोग करते रहें और त्याग भी करते रहें। हमने बताया था ना आपको कि हम सांसारिक चीज जितनी हमें जरूरत है हम उसका भोग विलास करें और जितना नहीं उसको हम त्याग कर दें, दूसरों को दान कर दें। तो उस कंडीशन में क्या होगा, हम भोग विलास भी कर रहे हैं, त्याग भी कर रहे हैं, तो हम उनसे विरक्त, सांसारिक चीजों से हम विरक्त भी नहीं हैं और अहंकारी भी नहीं बने। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि हमारे जो अंदर जो मैल भरा है, वो अज्ञान जो भरा है वो हट जाएगा, वो कुंडी हट जाएगी और हमारे दिल के द्वार जो हैं वो सभी के लिए खुल जाएंगे। नेक्स्ट, ईश्वर प्राप्ति के लिए बहुत से साधक हठ योग जैसे कठिन साधना भी करते हैं, लेकिन उससे भी लक्ष्य प्राप्ति नहीं होती। यह भाव किन पंक्तियों में व्यक्त हुआ है? क्या हुआ ना, बहुत से लोग साधना करते हैं कि नहीं हम तो जाएंगे पर्वत पे जाके हम योग साधना करेंगे, नहीं हम एक पैर पे खड़े होके करेंगे, नहीं हम जो है सब कुछ त्याग देंगे। तो उस कंडीशन में क्या होता है, जब ये हठ योग होता है तो क्या इससे सब कुछ प्राप्त हो जाता है? ऐसा होता है? तो उन्होंने बताया ये सब चीजें किन पंक्तियों में लिखी गई हैं, आपको वो पंक्तियां यहाँ पर लिखनी है। तो क्या है, उपर्युक्त भाव निम्न पंक्तियों में व्यक्त होता है। कैसे? आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह, जेब टटोली कौड़ी न पाई, मांझी को दूं क्या उतराई। यानी कि हमें जो है जिद नहीं करनी है, अर्थात हमें अच्छे कर्म करने हैं। हट से हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होता। हम क्या है, जब अच्छे कर्म करेंगे तो वो कर्म ही ईश्वर हमसे लेंगे और हमें अपने पास में बुलाएंगे। तो ये आपको पंक्तियां यहाँ पर प्रस्तुत करनी है।
लास्ट क्वेश्चन, ज्ञानी से कवयित्री का क्या अभिप्राय है? ज्ञानी से कवित्री का अभिप्राय है जिसने आत्मा और परमात्मा के संबंध को जान लिया है, यानी कि हमें प्रभु कैसे प्राप्त होंगे। प्रभु ऐसा नहीं है कि हम योग साधना करें तो हमें प्रभु प्राप्त हो जाएंगे, हम बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करें तो हमें प्रभु, बहुत सारे तीर्थ स्थान जाएं तो हमें प्रभु प्राप्त होंगे, ऐसे तो प्रभु प्राप्त नहीं होते। हमें योग साधना नहीं, कुछ नहीं करना है, हमें करना क्या है, ज्ञानी की हमें जो है अच्छे कर्म करने हैं। जब हम अच्छे कर्म करेंगे तो क्या होंगे, हम ईश्वर को जान लेंगे, ईश्वर को जान लेंगे तो हम क्या हो जाएंगे, ज्ञानी हो जाएंगे। सिंपल सी चीज है। तो यहाँ क्या दिया है, ज्ञानी से कवित्री का अभिप्राय है जिसने आत्मा और परमात्मा के संबंध में जान लिया है, यानी कि आत्मा किस तरीके से परमात्मा से मिलती है। अर्थात हम जब अच्छे कर्म करेंगे तो हम अपने अंदर ईश्वर को ढूंढेंगे और हमें ईश्वर हमेशा हमारे साथ में रहेंगे। कवित्री के अनुसार ईश्वर का निवास तो हर एक कण में है, परंतु मनुष्य इसे धर्म में विभाजित कर मंदिर और मस्जिद में खोजता फिरता है। तो कहने का यहाँ क्या मतलब है कि जो है हर कण, हर एक जीव में ईश्वर व्याप्त है, लेकिन मनुष्य क्या करता है, मंदिर, मस्जिद, तीर्थ स्थलों हर जगह देखता है, तो वो बेकार घूम रहा है। क्यों? क्योंकि अगर हम अपने सामने देखें तो हर चीज में हमें ईश्वर व्याप्त दिखेंगे। वास्तव में ज्ञानी तो वह है जो अपने अंतःकरण में ईश्वर को पाले। तो हमने क्या बोला, जब हम अच्छे कर्म करेंगे तो हमारे अंदर ही हमको ईश्वर प्राप्त होंगे। जब हम अंतः विचरण करेंगे, यानी हम अपना जब अपने अंदर झांकेंगे तो हमारे अंदर की सारी विरक्तियां, जितनी भी अशुद्धियां हैं वो सब हट जाएंगी, और जब ये हट जाएंगी तो हमारे अंदर जो बचेगी वो शुद्ध आत्मा होगी, और वो शुद्ध आत्मा ही हमको ईश्वर से मिला देगी। तो ईश्वर कहाँ मिले हमको? अपने अंदर मिले, सामने बैठे किसी पशु में मिले कहीं, तो यानी कि ईश्वर हर कण कण में है। हमें करना क्या है, सिर्फ अच्छे और अच्छे कर्म। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने आपको ये समझाया। तो यहाँ पर हमने ये पाठ अपना पूरा खत्म किया। यहाँ पर हमने आपको ये समझा दिया कि इस प्रश्न के, इस पाठ के प्रश्न उत्तर किस तरीके से पूछे जाएंगे। काव्य में ज़्यादा लंबे क्वेश्चन नहीं लिखने होते, हमें थोड़े ही थोड़े लिखने होते हैं, लेकिन उनको बहुत ही प्रभावपूर्ण ढंग से हमको लिखना पड़ता है, यानी कि कम शब्दों में हम ज़्यादा ज़्यादा चीज़ों को बता सकें, क्योंकि इनमें कहीं किसी चीज़ के बारे में पूछ लेते हैं इसका अर्थ क्या होता है, इससे क्या तात्पर्य है, तो इस वजह से आपको सावधानी के साथ पूरा जो है गद्य काव्यखंड पढ़ना होगा, तभी आप इनके उत्तर अच्छे से दे सकेंगे। I hope आपको ये बहुत पार्ट अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट पार्ट के लिए हमारा वेट करते रहिए। Thank you, bye.